नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। एक वक्त था जब उत्तर प्रदेश में माफियाओं की तूती बोला करती थी, लेकिन जब से योगी की सरकार आई और अपराधियों पर जीरो टॉलरेंस की नीति लागू की गई, अपराध करने वालों पर बुलडोजर चलाया गया, तब से माफिया CM yogi के नाम से थर-थर कांपने लगे। फिर चाहे वो atiq ahmed और mukhtar ansari जैसा कुख्यात अपराधी ही क्यों ना हो, योगी के सामने किसी की नहीं चलती। mukhtar ansari और उसके बेटे अब्बास पर कार्रवाई चल रही है। वहीं मुख्तार का भाई अफजाल अंसारी डर से जेल में बीमार हो जा रहा है, तो दूसरी तरफ atiq ahmed की पत्नी CM yogi के डर से फरार चल रही है, तो कोई डर से सरेंडर कर रहा है। इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
पहले के उत्तर प्रदेश में जब यहाँ माफियाओं का राज चलता था और अब के उत्तर प्रदेश में क्या फर्क लगता है?
देखिए, ये फर्क तो महसूस जो हो रहा है वो माफिया खुद ही बता रहे हैं, लोग बता रहे हैं, पुलिस बता रही है अपनी कार्रवाइयों से, और जो अंतर है वही अंतर दिखाई पड़ रहा है। जितने पॉलिटिकल पार्टियों के वो नेता जिनका कहीं न कहीं कनेक्शन माफियाओं से था और खुद जो माफिया थे उनके ऊपर हो रही कार्रवाई बता रही है। ये सामान्य तरीके से किसी के कहने वाली बात नहीं है, ऑब्जर्व करने वाली बात है। ये सोचने समझने और देखने वाली बात है कि उत्तर प्रदेश कितना बदल गया। एक समय था जब अखिलेश यादव मुख्यमंत्री हुआ करते थे। आज अखिलेश यादव चिल्ला चिल्ला कर ये बोलते हैं कि एक जगह गोली चल गई तो लॉ एंड ऑर्डर की समस्या क्रिएट हो गई, अब यहां पर प्रशासन नहीं बल्कि गुंडों की सरकार हो गई है। लेकिन उसी अखिलेश यादव के समय में लोगों को बाहर निकलने के लिए सोचना पड़ता था। उत्तर प्रदेश जहां की अलग-अलग शहरों में अलग-अलग तरीके के इंडस्ट्री थे, कानपुर, आगरा, अलीगढ़, मतलब हर जगह पर एक अच्छे खासे इंडस्ट्री हुआ करते थे। वाराणसी में बुनकरों का अपना दबदबा था, विदेशों तक उसके जो कारीगरी थी, कालीन थे, वो सप्लाई किए जाते थे। लेकिन जब से मुलायम सिंह यादव की सरकार आई, फिर अखिलेश यादव की सरकार आई, इन लोगों ने ऐसा माहौल तैयार कर दिया जिसमें जिन जिन जगहों पर ये इंडस्ट्री के लिए प्रसिद्ध थे उन जगहों पर माफियाओं के लिए फेमस होना शुरू हो गया। कहीं mukhtar ansari, कहीं atiq ahmed, कहीं संजय भाटी, कहीं सुंदर भाटी, कहीं विकास दुबे, ये अलग-अलग एरिया के बाहुबली थे जो आपस में भी कनेक्टेड थे और इन लोगों ने एक तरह से ऐसा कोहराम मचा रखा था कि बिजनेस के लिए जगह नहीं है, सामान्य लोगों के लिए जगह नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में रह के अपना विकास कर सके तो विकास के लिए आपके पास रास्ता दो जगह से जाता है। आप अगर इंडस्ट्री लगाना चाहते हैं तो आपके पास क्लियरेंस मिलने से पहले माफिया का फोन आएगा कि आप इस जगह पर फैक्ट्री लगाने जा रहे हो, इससे पहले कि आप वहां काम शुरू करो, पहले यहां पर आपको कमीशन देना पड़ेगा। यही योगी ने कहा, जो CM yogi के बार-बार इन्होंने यही बात कही है कि अब माफियाओं के फोन नहीं आते हैं। तो ये तो जो बदलाव हुआ है वो बदलाव देखने को मिल रहा है, और ये बदलाव सामान्य बदलाव नहीं है, क्योंकि माफियाओं के खिलाफ एक्शन और एक्शन का दिखावा, कार्रवाई होना और कार्रवाई का दिखावा करना दोनों अलग-अलग बातें हैं। अगर mukhtar ansari की बात करें, mukhtar ansari पिछले 17-18 सालों से जेल के अंदर है, क्योंकि उसके ऊपर कार्रवाई पहले भी हुई, मायावती के समय में भी या फिर अखिलेश यादव के समय में भी। लेकिन क्या हुआ, क्या mukhtar ansari का गैंग टूट रहा था? क्या mukhtar ansari को जो सजा मिली है अभी वो मिला था? क्या कृष्णानंद राय हत्याकांड में उनको सजा मिल पाई थी? इतने साल हो गए, क्या इन चीजों पर पुलिस ने अपने जो चार्जशीट दायर किए थे वो ऐसे चार्जशीट थे जो गवाह मुकर रहे थे, उन गवाहों को तैयार किया गया था। ये डर दिखा रहा था कि माफिया अपने गवाहों को कैसे बदलवा रहा है, धमकियां दे रहा है और सरकार चुपचाप बैठी हुई है। आज वही mukhtar ansari की बात कीजिए, mukhtar ansari, abbas ansari सब जेल के अंदर है, उसकी बहू nikhat ansari भी जेल के अंदर है। यही mukhtar ansari जो जेल के अंदर से साम्राज्य चलाता था, फोन होते थे, आम का सीजन है तो उसके जो पसंदीदा आम है उसके सामने परोसे जाते थे। जेल के अधिकारी जो होते हैं, जितने कांस्टेबल से लेके जो जेल अधीक्षक तक, ये सारे के सारे इन लोगों के इर्द गिर्द घुमा करते थे। यानी जेल में भी ये ऐशो आराम की जिंदगी जीता था। आज रिपोर्ट जो आ रही है कि जेल के अंदर एक तरीके से mukhtar ansari ने चुप्पी साध ली है, कुछ बोल ही नहीं रहा है, बात नहीं कर रहा है, सिर्फ कोर्ट में अर्जी पर अर्जी दे रहा है। अर्जी किस बात की कि हमें बाहर नहीं निकलने दिया जाए, अगर हम पेशी के लिए कोर्ट में जाते हैं तो हम पेशी के लिए ना जाएं, बल्कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के तहत हमारी बात सुनी जाए, हमसे बातचीत की जाए। हमारा मामला जितना भी चल रहा है उसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के तहत ही हमारी सुनवाई हो, क्योंकि डर ये है कि बाहर निकलने के बाद क्या होगा ये नहीं जानता कोई।
अगर atiq ahmed, अशरफ अहमद, इन लोगों के साथ ऐसे दुर्घटना घट सकती है, विकास दुबे के साथ दुर्घटना घट सकती है, तो फिर mukhtar ansari के साथ भी घट सकती है, क्योंकि इसका कुकर्म जो है वो पीछा कर रहे हैं। अगर आपने इतने लोगों की हत्या करवाई है तो आपके साथ भी ऐसा हो सकता है, इसकी पूरी संभावना है। कभी न कभी तो कुदरत इंसाफ कर ही देता है। तो यह डर उसके अंदर है। अफजाल अंसारी जो अभी तक कुछ समय पहले तक सांसद था, कितने मामले इसके खिलाफ चल रहे थे, लेकिन अफजाल अंसारी खुला घूम रहा था, कोई डर नहीं, सांसद बना हुआ था। mukhtar ansari तो छह-छह बार विधायक रहा है, लेकिन अफजाल अंसारी को भी अब सजा हुई है योगी की सरकार के समय। ऐसे लोग कहेंगे कि सजा तो कोर्ट के माध्यम से मिला है, अदालत ने सजा दी है, लेकिन अदालत सजा देती है, बेल देती है, कोर्ट से जो फैसले होते हैं उसमें महत्वपूर्ण भूमिका किसकी होती है? कोर्ट अपने आप में फैसला नहीं दे सकता है, कोर्ट के सामने सबूत और गवाह रखने होते हैं। और ये जो माफिया हैं, ये सबूत और गवाह, ये दोनों को नष्ट करने के लिए पूरी ताकत लगा दिया करते थे। mukhtar ansari के खिलाफ जो 100 से ज्यादा गवाह थे वो हॉस्टाइल हो रहे थे, कोई गवाही देने के लिए जाता नहीं था। पहले तो पुलिस ने उनसे गवाही ले ली, उसके बाद जब कोर्ट में पेश होने की बारी आई तो इन लोगों ने ये सोचा कि कोर्ट में तो हमारी पहचान हो जाएगी, पुलिस से गवाही में तो पहचान नहीं हो रही है और पहचान हो जाएगी तो ये हमें जिंदा नहीं छोड़ेगा, इसलिए हॉस्टाइल हो जाया करता था। अब उसको माफिया का नहीं बल्कि पुलिस का डर माफियाओं को है। इसीलिए ये लोग सोचता है कि अगर हमारी हत्या हुई तो फिर इसका पूरा का पूरा परिवार तबाह हो जाएगा, जैसे कि atiq ahmed के साथ हुआ। atiq ahmed ने उमेश पाल की हत्या क्यों करवाई? उमेश पाल भी गवाह था और उमेश पाल जब गवाह था तो उसकी हत्या करवा के atiq ahmed ने जो आफत मोल ली, ये सबको पता है। अब atiq ahmed उमेश पाल शूट आउट में जितने लोग शामिल थे उसमें से छह-छह लोग मौत के घाट उतार दिए गए हैं। कैसे भी हो, असद अहमद को इनकाउंटर हो गया, उसके दो जो शूटर थे उसका इनकाउंटर हो गया, अशरफ और अतीक की हत्या हो गई। मतलब अब जो कुछ लोग बचे हुए हैं वो भी परेशान इस बात के लिए हैं कि दो उसके बेटे अली और उमर जो है, ये दोनों बार-बार कोर्ट से गुहार लगा रहा है कि हमारी भी हत्या हो सकती है, इनकाउंटर हो सकता है, हम बाहर नहीं जाना चाहते हैं। और ये जो इन लोगों का पूरा गैंग है वो इसी खौफ में जी रहा है, चाहे अफजाल अंसारी हो, या फिर mukhtar ansari हो या फिर atiq ahmed का गैंग हो। लेकिन सबसे बड़ी बात जो अभी धीरे धीरे इंटरेस्टिंग बातें सामने आ रही है, उसमें एक और बात है इन सारे गैंगस्टरों के लिए, चाहे atiq ahmed का हो या फिर mukhtar ansari का हो, कि इनकी बीवियों जो बीवियों का जो खेल रहा है, जो अभी shaista parveen के बारे में सामने आया, उसमें एक और शक पैदा हो रहा है, जैसे कि अतीक और अशरफ की हत्या के बारे में, क्योंकि अतीक और अशरफ की हत्या पुलिस के सामने हुई, मीडिया वाले सामने खड़े थे और वहां पर अचानक से लोग आते हैं, हत्या कर देते हैं। यह भी पता चला कि 20-20 लाख रुपए एक-एक शूटर को दिया गया था। अभी तक ये पूरी जानकारी नहीं मिली कि उसको पैसे किसने दिए थे, ये नेटवर्क तलाश की जा रही है। लेकिन इस बीच जो पुलिस को नए-नए जानकारियां मिली है, नई जानकारी में कि Guddu Muslim और shaista parveen के साथ जो संबंध पलप रहे थे, उन संबंधों का इस हत्या से कोई न कोई रिलेशन है और ये जुड़े हुए हैं, क्योंकि ये जितने गैंगस्टर हैं ये तो जेल में रहते हैं और इसके घर में क्या हो रहा है इसके बारे में जानकारी नहीं होती है। और उसके बाद जो नाजायज संबंध पनपते हैं वो किसी न किसी एक और हत्या को जन्म देती है, जो ऐसा प्लॉट रहा है जिस पर कई फिल्में बन चुकी है। ये बॉलीवुड में भी कई फिल्में ऐसी बन चुकी है और ये विश्वसनीयता के करीब दिखाई पड़ता है। इसलिए इनकी बीवियों का एक अलग साम्राज्य जो चल रहा है, चाहे shaista parveen का हो, जैनब का हो या फिर अफसा अंसारी का हो या निखत का हो, ये सारे लोगों का, इन लोगों का जो गैंग अलग से चल रहा था और जो ऑपरेट कर रहे थे, कभी न कभी ऐसा होता है कि राजनीति और माफिया ये दोनों के यहाँ घर में टसल चलता है पावर के लिए कि वो जेल से बाहर आया तो फिर मेरी औकात क्या हो जाएगी। और पॉलिटिशियन के साथ होता है कि कभी वो एक बार उसको पद दे दिए और उसके बाद उसको छीनने की कोशिश किए तो फिर ये सत्ता जैसे फिल्मों का हस्त्र हो जाता है। तो इसका मतलब यह है कि इनकी बीवियों ने भी एक नया तरीका ईजाद किया है और अफजाल अंसारी हो या mukhtar ansari हो, अतीक और अशरफ की तो हत्या हो गई, इन लोगों को भी इस बात का डर है कि कहीं ऐसा ना हो कि फिर हम बाहर निकलें और हमारे घर का जो भेदी है वही लंका ढहाने का काम करे, हमारी हत्या करवा दे। और इसलिए डर इन लोगों के अंदर भी अब ज्यादा हो गया है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
धन्यवाद।
तो सुना आपने किस तरह से उत्तर प्रदेश में माफियाओं का खात्मा हो रहा है। योगी के डर से या तो माफिया उत्तर प्रदेश छोड़कर भाग रहे हैं या फिर दुनिया, और उत्तर प्रदेश धीरे-धीरे उत्तम प्रदेश बनता जा रहा है। किस्सा यूपी का में आज के लिए इतना ही। देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।